Welcome to our channel Ranjan study centre. आप सभी का आपके अपने चैनल पे स्वागत है। आज ये वीडियो अपडेट मैं लेकर आया हूँ Migration Form अपडेट को लेकर। तो जो सभी स्टूडेंट वेस्ट बंगाल से बाहर एडमिशन करा रहे हैं, जिन सभी स्टूडेंट ने क्लास ट्वेल्थ पास किया है वेस्ट बंगाल से और वो किसी अदर स्टेट में, झारखंड, बिहार, यूपी या किसी अदर स्टेट में आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, तो उन्हें ट्वेल्थ क्लास का माइग्रेशन अगर निकालना होगा तो आज के इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल बताऊंगा कि ये माइग्रेशन आप लोग किस तरह से निकाल सकते हैं, Migration Form को कहां से डाउनलोड करें, साथ ही साथ Migration Form को किस तरह फिलअप करें। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल पर नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ कि बर्दवान में, यानी कि बर्दवान रीजन में रहने वाले स्टूडेंट बर्दवान से अपना जो है माइग्रेशन जो है निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो कोलकाता रीजन में रहते हैं वो कोलकाता से निकालेंगे। नॉर्थ बंगाल रीजन वाले जो स्टूडेंट हैं वो दार्जिलिंग, बर्दवान वाले बर्दवान से, मेदिनीपुर वाले स्टूडेंट मेदिनीपुर से। तो यहाँ पर कई सारे ऑफिसेस का नाम दिया है। देखिए यहाँ पे रीजनल ऑफिस है, तो वेस्ट बंगाल के सभी रीजन के ऑफिसेस के नाम हैं। जो जो स्टूडेंट वेस्ट बंगाल के बर्दवान ज़िले में रहते हैं, चाहे वो पश्चिम बर्दवान में रहते हों या पूरब बर्दवान में, उन सभी को बर्दवान में जो काउंसिल ऑफिस है यानी एच एस ऑफिस, वहाँ से माइग्रेशन निकलवाना पड़ता है। तो उसके लिए सबसे पहले ये जो फॉर्म है West Bengal council of higher secondary education, इस फॉर्म को मैं फिलअप करके दिखा रहा हूँ। ये फॉर्म यहाँ पर फिलअप करने का प्रोसेस देख लीजिएगा और पूरे डिटेल को वीडियो को अंत, अंत में मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो यहाँ पर देख सक रहे हैं कि नंबर वन में लिखा हुआ है name of the university, board of the student desire to join on migration mention the state, यानी स्टूडेंट किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं आगे की पढ़ाई के लिए और उस स्टेट का नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए ज़्यादातर स्टूडेंट वेस्ट बंगाल के झारखंड के कॉलेजों में एडमिशन करवाते हैं, तो अभी झारखंड में B B M K U, B B M K U university में सभी को एडमिशन करा रहे हैं। कोई कोई विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराते हैं, वी बी यू. उसी तरह से बिहार में कोई पटना यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराते हैं, कोई पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में कराते हैं। उसी तरह यूपी में कई सारे स्टूडेंट जाते हैं या इन सभी राज्यों के अलावा भी कई राज्य में जाते हैं। तो जिस भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले रहे हैं उस यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर लिखिएगा और स्टेट का नाम लिखिएगा कहाँ पर है यूनिवर्सिटी। उसके बाद लिखना है दो नंबर में name of the student block letter, यानी कैपिटल लेटर में स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और उसके नीचे में father's name, mother's name, guardian name, किस किन्हीं एक का नाम यहाँ पर आपको देना है। उसके बाद मेलिंग एड्रेस में आपको अपना डिटेल एड्रेस डालना होगा, यानी कि कहाँ पर रहते हैं, यानी विलेज या टाउन, वो नाम दीजिएगा। पोस्ट आपका क्या है, आपका पीएस पुलिस स्टेशन क्या है, आपका पिन कोड क्या है, ये पूरा डिटेल एड्रेस डालिएगा। साथ ही साथ फ़ोन नंबर या मोबाइल नंबर में से कोई एक नंबर जो है यहाँ पर डालिएगा।
चार नंबर वाले बॉक्स में registration number of the council with the year of registration H S, यानी कि जो क्लास 11 में रजिस्ट्रेशन आप लोगों का हुआ था वो रजिस्ट्रेशन का नंबर यहाँ पर लगेगा। साथ ही साथ बी नंबर वाले बॉक्स में name of the recognise institution where from his her name was registered, किस स्कूल से आपने क्लास ट्वेल्थ पास किया है उस स्कूल का नाम आपको लिखना पड़ेगा। पाँच नंबर वाले बॉक्स में name of the institution to which the student was last attend, तो यहाँ पर भी आपको यही डिटेल देना है कि किस स्कूल से आपने यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ पास किया है। उसके बाद आते हैं छः नंबर वाले बॉक्स। छः नंबर वाले बॉक्स में क्या लिखिएगा, year and roll number of the applicant, यानी कि रोल नंबर जो क्लास ट्वेल्थ में आपका था of the applicant last appeared at the H S examination of the council where is applicable, यानी क्लास ट्वेल्थ में जो आपका रोल नंबर होगा वो रोल और नंबर लिखिएगा, साथ ही साथ किस ईयर में आपने ट्वेल्थ पास किया है वो डालिएगा। ये छः नंबर वाले बॉक्स में। सेवन नंबर वाले बॉक्स में ज़्यादातर स्टूडेंट कैश पेमेंट करते हैं, तो यहाँ पर इस बॉक्स में बाई कैश आप लोग लिख दीजिएगा, क्योंकि पहले ऐसा रूल होता था कि डिमांड ड्राफ्ट डीडी जो है बैंक के द्वारा बनाकर पेमेंट किया जाता था, लेकिन आजकल जो पेमेंट है माइग्रेशन के लिए वो आपको कैश टू कैश लिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोग बाय कैश लिखिएगा या बाय हैंड लिखिएगा, ठीक है, कोई एक लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर पीछे वाले फॉर्म में आठ नंबर में ऊपर में स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और अपने पिता का या फिर माता का या गार्जियन का किन्हीं एक का नाम लिखिएगा। ऊपर में अपना नाम और नीचे में अपने पिता का, माता का या गार्जियन का नाम, और signature of the student, student का फुल सिग्नेचर यहाँ पर लगेगा। उसके बाद आप सभी स्टूडेंट को ये माइग्रेशन फॉर्म फिलअप करने के बाद आप सभी को अपने अपने स्कूल जाना है जहाँ से आपने ट्वेल्थ की पढ़ाई की थी, जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास किया है। आप सभी को करना क्या होगा, क्लास 11 में जो रजिस्ट्रेशन मिला था उसका एक जेरॉक्स कॉपी, एडमिट कार्ड का एक जेरॉक्स कॉपी, मार्कशीट यानी रिजल्ट का एक जेरॉक्स कॉपी और सर्टिफिकेट का एक जेरॉक्स कॉपी, ये सारा जेरॉक्स कॉपी आपको चार कॉपी लगाना है इस फॉर्म के साथ और आपको अपने स्कूल में जाना है। स्कूल जाने के बाद जो आपके प्रिंसिपल होंगे, हेड सर होंगे या हेड मिस्ट्रेस होंगी, उनसे यहाँ पर साइन आपको करवाना पड़ेगा इस फॉर्म में। यहाँ पर देखिए पीछे जगह दिया हुआ है, signature of the head of the institution, तो यहाँ पर वो साइन करेंगे। साथ ही साथ जो भी जेरॉक्स कॉपी आप लेकर जाएंगे स्कूल अपने डॉक्यूमेंट का, उन सभी डॉक्यूमेंट पर भी स्टाम्प के साथ साथ साइन किया जाएगा। उसके बाद इन सारे डॉक्यूमेंट को आप सभी माइग्रेशन का जो ऑफिस होगा आपके एरिया का, बर्धमान रीजन का, जैसे कि बर्धमान में काउंसिल ऑफिस है या एचएस ऑफिस, वहाँ पर जाकर आप लोग जमा करेंगे। जब आप लोग उस जगह पे जाएंगे ऑफिस में, तो आपको जो फॉर्म आपने भरा है ये जेरॉक्स कॉपी, यही इसी फॉर्म का एक ओरिजिनल फॉर्म आपको वहाँ पर दिया जाएगा और उस ओरिजिनल फॉर्म को भी आपको इसी तरह से फिलअप कर लेना है। ये आप लोग कहीं भी अपने नज़दीकी जो जेरॉक्स दुकान होंगे, साइबर कैफ़े होंगे, वहाँ से ये Migration Form को आप लोग निकलवा सकते हैं। उसको फिलअप करके जाइएगा सारा तैयारी करके, और काउंसिल ऑफिस में इसी तरह का एक फॉर्म देगा, उसको आपको फिलअप करना है और जो माइग्रेशन का जो चार्ज होगा वहाँ पे वो आपको जमा करना होगा पैसा, और उसके बाद आपको माइग्रेशन मिल जाएगा। माइग्रेशन दो तरीके से मिलते हैं। अगर आपको एक ही दिन में चाहिए माइग्रेशन तो आपको कुछ ज़्यादा पैसे पे करने पड़ सकते हैं, और अगर आपको जल्दी नहीं है तो कुछ दिनों के बाद भी आप लोग ले सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। चैनल पे नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।